प्यारे बच्चों, संस्कृत की इस कक्षा में आपका स्वागत है। अब हम पठित पाठ सात का अभ्यास कार्य करेंगे। यहाँ जो हमने श्लोक पढ़े थे, उन्हीं के आधार पर हमसे कुछ वाक्य पूछे गए हैं कि पाठम पठित्वा, पाठ को पढ़ करके वदंतु लिखंतु च, बोले और लिखें आम अथवा नहीं। हमने आम या नहीं लिखना, जो सही है उसके लिए हम लिखेंगे आम, जो गलत है उसके लिए लिखेंगे हम नहीं। वदंतु वद धातु तूतामंतु लोट लकार, प्रथम पुरुष का बहुवचन। उसी प्रकार लिखंतु भी है, लिखतु लिखताम लिखंतु, लिख धातु लोट लकार प्रथम पुरुष का बहुवचन, अर्थात बोले भी और लिखें भी। आप देखें, पहला लिखा हुआ है किम नद्यः स्वजलम स्वयं पिबंती, किम क्या नद्यः नदियाँ स्वजलम अपने जल को स्वयं अपने आप पिबंती पीती हैं, पीती हैं नदियाँ अपने पानी को खुद नहीं, तो हम क्या लिखेंगे नहीं। यहाँ न लिखा हुआ और वो भी हलंत करके, जो कि गलत है, तो आपने क्या लिखना है नहीं, जैसा कि ऊपर दिया हुआ है। दूसरा है किम ज्ञानहीनः मनुष्यः शोभते, क्या ज्ञान से हीन अर्थात ज्ञानहीन व्यक्ति जिसमें कोई भी नॉलेज नहीं है वो शोभा देता है समाज में, तो नहीं देता है, इसलिए क्या लिखेंगे हम यहाँ पे नहीं। ये गलत है यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, आप लिखेंगे नहीं। तीसरा है किम क्रोध नरकस्य कारणम अस्ति, किम क्या क्रोध क्रोध नरकस्य षष्ठी का एक वचन है ये, अर्थात काके की, नरक का कारणम अस्ति कारण है, क्या क्रोध नरक का कारण है? हमने पढ़ा था बिल्कुल है, क्रोध भी है, काम भी है और लोभ भी है। यहाँ क्रोध दिया है, इट मीन्स है, तो क्या लिखेंगे आम, ऐसे लिखेंगे आम। अगला है चौथा चतुर्थ, किम क्या अस्माकम हमारी वाणी, वाणी माने बोली, मधुरा मीठी भवेत होनी चाहिए। ठीक है, देखो वाणी स्त्रीलिंग है तो मधुरा जो इसका विशेषण है ना, वाणी कैसी है मधुर है, वो भी स्त्रीलिंग में लिखा हुआ है। इनको दोनों को अंडरलाइन करें, ये विशेषण विशेष्य है, यही तो पहचानने हमने। ठीक है, भवेत विधिलिंग लकार भूधातु प्रथम पुरुष का एक वचन, क्या हमारी वाणी मधुर होनी चाहिए? हम लिखेंगे आम, जी जरूर होनी चाहिए, सिर्फ लिखना ही नहीं है, सच में होनी भी चाहिए। पांचवा, किम क्या चिंता माने चिंता, शरीरस्य शरीर का पोषणम पोषण करोति करती है, क्या चिंता शरीर का पोषण करती है? पोषण नहीं करती है, शोषण करती है। ठीक है, चिंता करने से शरीर खिला खिला नहीं रहता है, शरीर क्या होता है सूख जाता है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे नहीं, क्या लिखेंगे हम नहीं।
किम क्या यथाशक्ति, जितनी शक्ति है शक्ति के अनुसार दानम कुर्यात, दान करना चाहिए, क्या जितना हो सके दान करना चाहिए? तो आम, हाँ जरूर करना चाहिए। आम का म हलंत करेंगे आप। तो मैं फिर से दोहरा रहा हूँ, आम और नहीं लिखा जाएगा, न नहीं लिखेंगे आप जैसे इसमें दिया हुआ है। अब आगे है दूसरा, मंजूषायाम प्रदत्त पदैः रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। मंजूषायाम सप्तमी का एक वचन, मंजूषा आकारांत स्त्रीलिंग लतायाम की तरह। मंजूषा में प्रदत्त पदैः तृतीया का बहुवचन, दिए हुए पदों से शब्दों से रिक्त स्थानानि खाली स्थानों को, जैसे फलम फले फलानी वैसे ही स्थानम स्थाने स्थानानि, इन खाली स्थानों को पूरयन्तु पूरा करें, यानी कि हमने इसमें क्रिया लगानी है कुल मिलाकर के। और यहाँ हमारे पास क्रिया दे रखी है। पहला है कुर्यात, करना चाहिए या करें। भवती का अर्थ होता है होता है। भ्रमंती घूमते हैं। अस्ति का मतलब होता है है। यच्छन्ति देते हैं। चलिए पहला दिया हुआ है गुणहीनाः जनाः पशवः इव, तो क्या होगा? गुणहीन लोग पशुओं की तरह इस धरती पर क्या करते हैं? भ्रमंती घूमते हैं। दूसरा ज्ञानम इव, अर्थात ज्ञान यानी कि ज्ञान के समान, इव का मतलब होता है, इव का अर्थ होता है की तरह, ज्ञान के समान शरीरस्य शरीर का आभूषणम न, आगे क्या लिखेंगे? भवती, ज्ञान के समान समान शरीर का दूसरा कोई गहना नहीं होता है। तीसरा मनुष्य परिश्रमेण कार्याणि कुर्यात्, मनुष्य को मेहनत से काम करना चाहिए। चौथा है नरकस्य द्वारम त्रिविधम अस्ति, नरक का द्वार तीन प्रकार का है। वृक्षाः फलानि अन्येभ्यः, वृक्ष फलों को अन्येभ्यः दूसरों के लिए यच्छन्ति देते हैं। अब जो संख्या नंबर प्रश्न नंबर दो का सब पार्ट दो और चार है उसको जरा देखें। यहाँ पे लिखा है ज्ञानम इव शरीरस्य आभूषणम न भवति और नरकस्य द्वारम त्रिविधम अस्ति। तो यहाँ पर हम अगर लिख दें कि नरकस्य द्वारम त्रिविधम भवति, नरक का द्वार तीन प्रकार का होता है, तब भी गलत नहीं होगा। ज्ञानम इव शरीरस्य आभूषणम न भवति, तब भी ठीक है। अगर हम ऐसे लिख देंगे ज्ञानम इव शरीरस्य आभूषणम न अस्ति, ज्ञान के समान शरीर का दूसरा कोई गहना नहीं है, तो वो भी ठीक है। भवती का अर्थ होता है होता है, तो यहाँ पे हम ऐसे भी लिख सकते हैं नरक का द्वार तीन प्रकार का है या होता है, ये भी सही बात है। ज्ञान के समान शरीर का गहना नहीं होता है या नहीं है, ये भी ठीक है। तो अगर आप आभूषणम न अस्ति लिख देंगे और नीचे त्रिविधम नरकस्य द्वारम त्रिविधम भवति, तब भी ठीक ही रहेगा। हर जगह नहीं, सिर्फ यहाँ की बात कर रहा हूँ मैं।
और कहीं पर अगर दो ही रूप दिए इस तरह के तो उस वक्त थोड़ा ध्यान रखें कि कहाँ पर कौन सी चीज़ आनी है। इसलिए मैंने आपको इनके शाब्दिक अर्थ भी बता दिए हैं और हिंदी भी समझा दी है ताकि गलती ना होने पाए। तो यदि आप ज्ञानम इव शरीरस्य आभूषणम न अस्ति तब भी ठीक है, नरकस्य द्वारम त्रिविधम भवति तब भी ठीक है, और अगर लिखेंगे नरकस्य द्वारम त्रिविधम अस्ति तब भी ठीक है। माने भवती और अस्ति में यहाँ थोड़ी सी सिमिलैरिटी है वाक्य के आधार पर। अब अगला है तीसरा, मंजूषायाः उचितम पर्याय पदम चित्वा लिखन्तु। हो सकता है आपको यहाँ पर शब्द जो है स्पष्ट नजर ना आए, तो इसलिए अपनी बुक भी साथ में रखें काम करते समय। उचित पर्यायवाची शब्द चुनने के लिए कहा गया है, चुनेंगे कहाँ से, ये हमारे पास दे रखे हैं। पहला है मेघाह अर्थात बादल बहुवचन, पशवः अर्थात पशु, इच्छा इच्छा काम, धनम धन, ज्ञानम ज्ञान, विद्या, विद्या का अर्थ क्या होता है, ज्ञानम। मैंने कहा था ना दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। विद्या माने ज्ञानम, लक्ष्मी अर्थात धनम, वारिवाह मेघाह, यहाँ मेघ लिखा है गलत है, मेघाह आएगा, मृगाह पशवः, कामः इच्छा। तो देखो संस्कृत में एक चीज का ध्यान रखेंगे आप, जब भी हम पर्यायवाची लिखते हैं, ठीक है, तो उसमें वही विभक्ति वचन रहता है जो आपके पास शब्द में दिया है, मूल शब्द में जो शब्द आपके पास लिखा है उसके साथ यदि आप उसका पर्यायवाची लिखना चाहते हैं तो पर्यायवाची में विभक्ति वचन समान होना चाहिए। जैसे विद्या, ये क्या है, प्रथमा का एक वचन है, तो ज्ञानम भी प्रथमा का एक वचन है। लक्ष्मी प्रथमा का एक वचन है तो धनम भी प्रथमा का एक वचन है। वारिवाह प्रथमा का बहुवचन तो मेघा भी प्रथमा का बहुवचन होना चाहिए। मृगाह प्रथमा का बहुवचन तो पशुः भी प्रथमा का बहुवचन है। कामः एक वचन में लिए गए हैं तो यहाँ पर इच्छा भी एक वचन में है। अब है एतेषां प्रश्नानाम, इन प्रश्नों के उत्तराणि उत्तर एक पदेन एक पद में वदन्तु लिखन्तु च बोलें और लिखें। देखिए पहला प्रश्न है गुणहीनाः जनाः, जनाः का विशेषण दिया हुआ है यहाँ पे गुणहीना, गुणहीन व्यक्ति यानी कि लोग, कुत्र कहाँ, भारभूता भ्रमन्ति भार के समान घूमते हैं। गुणहीन व्यक्ति कहाँ बोझ की तरह घूमते रहते हैं, तो यहाँ लिखा है मर्त्य लोके, या हम भूमि भी लिख सकते हैं, भूमौ भी लिख सकते हैं, हम धरायाम भी लिख सकते हैं हम, ठीक है, कोई भी शब्द लिखें आप धरती पर, ठीक है, लेकिन उसका सप्तमी एक वचन लगाएं। जैसे धरती पर इसका उत्तर है तो संस्कृत में मर्त्यलोके का अर्थ क्या हुआ, धरती पर, मृत्युलोक में, भूमि मने भूमि पर, धरायाम अर्थात धरती पर।
दूसरा है, सज्जनानाम संपत्त्यः किमर्थं भवन्ति? सज्जनों की धन संपत्ति किस लिए होती है? तो उत्तर लिखा है दानार्थम या दानाय। ठीक है, दानाय भी लिख सकते हैं, दानार्थम लिख सकते हैं या परोपकाराय भी लिख सकते हैं। बेहतर रहेगा परोपकाराय, क्योंकि श्लोक में आपको दिया भी हुआ है। अब है तीसरा, कया समम शरीर रक्षणम न अस्ति। कया तृतीया का एक वचन है ये, ठीक है। पहले श्लोक में हमने पढ़ा कि क्षमा समम शरीर रक्षणम न अस्ति, तो यहाँ पूछा है कया समम, तो इकट्ठा करके लिखेंगे हम क्षमा समम। यहाँ गलत लिखा है, क्षमा सब लिख दिया है जो कि गलत है। क्षमा समम इकट्ठा लिखेंगे तो आएगा क्षमा समम, अगर इकट्ठा नहीं लिखेंगे तो क्या लिखना पड़ेगा? क्षमया समम, क्ष म या, य को आ की मात्रा, क्षमया समम, इकट्ठा लिखेंगे तो क्षमा समम। अस्माकं वाणी कीदृशी भवेत्, हमारी वाणी कैसी होनी चाहिए? तो रसवती, श्लोक में लिखा हुआ आपके रसवती, नोट करते रहेंगे। अब अगला यहाँ पे है, पूछा हुआ है हमसे कि लोभ कस्य द्वारम भवति, लोभ किसका द्वार होता है? तो हमने पढ़ा है नरकस्य। क्या लिखेंगे हम? नरकस्य। श्लोक से अंडरलाइन करके लिखें अच्छे से। मनुष्य रूपेण मृगाः चरन्ति, मनुष्य के रूप में पशुओं की तरह घूमते हैं। अत्र यहाँ चरन्ति इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम, यहाँ इस क्रियापद का कर्तृपद क्या है? अर्थात चरन्ति तो यहाँ क्रिया है, तो इसका कर्तृपद क्या है, कर्ता क्या है? तो वो है मृगाह। क्या आएगा? मृगाह, क्योंकि मनुष्य रूपेण में तृतीया लगी हुई है और कर्ता में प्रथमा होती है। जैसे मृगः मृगौ मृगाह, तो मृगाह चरन्ति, किस प्रकार चरन्ति वो तो लिखा है मनुष्य रूपेण, लेकिन यहाँ कर्ता की बात की गई है, कौन विचरण करते हैं, जो विचरण करते हैं वो करता है, तो मृगाह। यहाँ हम गलती कर जाते हैं कई बार, हमें पता नहीं लगता कि हमसे कर्ता पूछा है कि क्रिया पूछी है, तो यहाँ ध्यान रखें, लिखा है ना चरंती, इट मीन चरंती दे रखा है, तो ये क्या है, क्रिया है, तो आपको क्या बताना है, लिखा है लास्ट में कर्तृपदम किम, इस लास्ट वर्ड को देखें, अगर यहाँ लिखा होगा क्रियापदम किम तो आपने क्रियापद बताना है, अगर लिखा है कर्तृपदम किम तो आपने कर्तृपद बताना है। अब आगे है पांचवा, एतेषां प्रश्नानाम उत्तराणि पूर्ण वाक्येन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्नों के उत्तर पूर्ण वाक्य में बोलें भी और लिखें भी। के स्वफलानि स्वयं न खादन्ति, कौन अपने फल स्वयं नहीं खाते हैं? के करता है कौन, तो के प्रश्नवाचक है, तो इसकी जगह हमने उत्तर लिख देना है वृक्षाः, ठीक है, बाकी एज इट इज रहेगा। वृक्षाः स्वफलानि स्वयं न खादन्ति, अर्थात पेड़ अपने फलों को खुद नहीं खाते।
दूसरा, कया समम शरीर भूषणम न अस्ति। कया समम शरीर भूषणम न अस्ति, किसके समान शरीर का गहना नहीं है? सबसे सुंदर गहना क्या है शरीर का, ये इसने पूछा हुआ है। तो कया तृतीय है ना, तो यहाँ लिखा है विद्या, जो कि समम दूर लिखा, तो ये गलत हो गया। या तो इकट्ठा करके लिखो विद्या समम शरीर भूषणम न अस्ति, या तो ऐसे लिखो ना इकट्ठा करके विद्या समम शरीर भूषणम न अस्ति, तो ठीक है। परंतु अगर आप विद्या यहाँ लिखेंगे और समम इतने दूर लिखेंगे तो ये गलत हो जाएगा। तो क्या करना पड़ेगा, विद्या में भी तृतीय विभक्ति लगानी पड़ेगी जैसे कया में लगी हुई है। तो विद्यया समम, तब अलग करके लिख सकते हैं फिर विद्यया, विद्यया समम शरीर भूषणम नास्ति, या जोड़ के लिखो विद्या समम। के नरकस्य द्वारम भवन्ति, नरक के द्वार कौन कौन होते हैं? के कौन कौन नरकस्य नरक के द्वारम द्वार भवन्ति होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखते चलेंगे कामः क्रोधः तथा लोभः नरकस्य द्वाराणि भवन्ति। द्वारम नहीं लिखेंगे फिर, जबकि यहाँ पे बहुवचन हो गया ना, नरक के द्वार किसे कहा गया है, तो इन तीनों को कहा गया है, तो हम इसलिए यहाँ बहुवचन लगा देंगे फिर। कामः कोमा क्रोधः तथा लोभ, यहाँ लोभश लिखा गया है, ये नहीं लिखेंगे आप, आप क्या लिखेंगे लोभ। कामः कोमा लगाएंगे, क्रोध कोमा लगाएंगे, क्षम्यताम कोमा की आवश्यकता नहीं रहेगी जब हम तथा लगा रहे हैं बीच में, ठीक है। कामः कोमा क्रोध तथा लोभ च, लोभ च नरकस्य द्वाराणि भवन्ति। और दूसरी बात मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, जब हमने लोभ च लगा दिया तो तथा की भी आवश्यकता नहीं रह जाती, जो कि गलत हो जाएगा। तो यदि लिखना है तो ऐसे लिखो कामः क्रोध तथा लोभ नरकस्य द्वाराणि भवन्ति, या फिर ध्यान से सुने कामः क्रोध लोभश्च नरकस्य द्वाराणि भवन्ति, ये दोनों ठीक हैं। परंतु अगर तथा भी लगा रहे हैं और च भी लगा रहे हैं तो गलत हो जाएगा। कामः क्रोध तथा लोभः नरकस्य द्वाराणि भवन्ति। ये मैंने इसलिए बुक चूज़ की क्योंकि आप में से कई इस प्रकार का काम करेंगे जो कि गलत हो जाएगा। अब मैं वहाँ बताऊंगा भी आपको लिख करके, तब भी आप गलत लिखेंगे, इसीलिए आपके सामने उदाहरण सहित बता रहा हूँ कि आपने ऐसा लिखा होगा जो कि गलत माना जाएगा, इसलिए इस बुक को चूज़ किया गया। चौथा है मनुष्य रूपेण मृगाः इव के भ्रमन्ति, मनुष्य के रूप में पशुओं के समान कौन घूमते हैं? कौन घूमते हैं? जिनके पास विद्या ज्ञान दान तप कुछ भी नहीं है, वे घूमते हैं, ठीक है। येषां न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मः ते मनुष्य रूपेण मृगाः इव भ्रमन्ति। लास्ट लाइन भी पूरी करनी ना, यहाँ इसने छोड़ दी, आदि लिखी हुई है। गुण, गुणो न धर्म, गुणम लिखा है, गुण आएगा यहाँ पे, गुण न धर्म ते मर्त्यलोके मनुष्य रूपेण मृगाः चरन्ति।
तो चलिए इसको कंप्लीट करते हैं, कैसे लिखेंगे? ये शो लिखा है यहाँ पे, गलत है, ठीक करें आप। ये शा न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणः, गुणम नहीं करना, न गुणः न धर्मः। ते के पूछा ना यहाँ पे, तो आप लिखेंगे ते मनुष्य रूपेण मृगाः इव भ्रमन्ति, इस प्रकार से लिखेंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगा। और अगर नहीं होगा तो आगे आपको मैं लिख करके भी दूंगा, उससे आप बेहतर तरीके से कर सकते हैं। अस्माकं वाणी कीदृशी भवेत्, हमारी वाणी कैसी होनी चाहिए, हमारी बोली कैसी होनी चाहिए, मीठी होनी चाहिए, रसवती। तो अस्माकं वाणी रसवती भवेत्, रसवती में स पूरा आएगा और भवेत का त हलंत होगा। मैं समझता हूँ कि अगर इस प्रकार से आपको करवाया जाएगा काम तो आप और भी बेहतर तरीके से करेंगे। अगर मैं लिख के दूंगा फिर भी आप गलतियां करेंगे। तो इस प्रकार से इसको आप नोट करेंगे, अस्माकं वाणी रसवती भवेत। अब है छठा प्रश्न, स्थूल पदमाधृत्य प्रश्न निर्माणं कुर्वन्तु। इस स्थूल पदों को आधार बना करके प्रश्न निर्माण करें। पहला स्थूल पद क्या है? लक्ष्मीः दानवती भवेत। तो लक्ष्मी का प्रश्न क्या बनेगा? का। अब देखो इसने भी यहाँ पे बच्चे ने का लिखा हुआ है टोटली। पूर्ण वाक्य में बनना चाहिए प्रश्न, का दानवती भवेत और प्रश्नवाचक चिन्ह साथ में अवश्य होना चाहिए। दूसरा है क्रोध नरकस्य द्वारम मन्यते। क्रोध नरक का द्वार माना जाता है। कौन माना जाता है? क्रोध, प्रथमा का एक वचन, तो किम शब्द प्रथमा का एक वचन लगा दीजिए, क्या बन गया? कह। पुल्लिंग है यहाँ पे दिया विसर्ग, तो आप भी विसर्ग लगाएंगे। कह नरकस्य द्वारम मन्यते और प्रश्नवाचक चिन्ह। तीसरा, दानेन हीनाः मनुष्याः न शोभन्ते। दान से रहित मनुष्य शोभा नहीं देते हैं। तो दानेन तृतीया का एक वचन, तो आप भी तृतीया का एक वचन लगाओ। दानम नपुंसकलिंग है तो नपुंसकलिंग और पुल्लिंग तृतीया में एक समान ही रहते हैं किम शब्द। केन हीनाः मनुष्याः न शोभन्ते और प्रश्नवाचक चिन्ह। केन का यहाँ बच्चे ने न हलंत किया जो कि गलत है। जब दानेन का न हलंत नहीं तो केन का कैसे कर देंगे आप? गलत हो जाएगा, नहीं करेंगे। केन हीनाः मनुष्याः न शोभन्ते। अगला चतुर्थ है, क्रोधा मनुष्यस्य नाशम करोति। क्रोध मनुष्य को मार डालता है, मनुष्य का नाश कर देता है। ठीक है, कहते हैं ना गुस्सा अक्ल को खा जाता है, और अक्ल नहीं रहेगी तो नाश ही होगा। क्रोध मनुष्य से षष्ठी का एक वचन है, किम शब्द षष्ठी एक वचन, पुल्लिंग तो यहाँ भी पुल्लिंग लगेगा। कस्य, क्रोध कस्य नाशम करोति और प्रश्नवाचक चिन्ह। पांचवा है, क्षुधया समम शरीर पीड़नम न भवति। भूख के समान शरीर पीड़न नहीं होता है। जहां मैं आपको तृतीया लगाने को बोल रहा था ना कि अगर आप इकट्ठा लिखेंगे तो लिखेंगे क्षुधा समम, अलग अलग करेंगे तो क्षुधया कया, यानी कि तृतीया लगानी पड़ेगी। तो ऐसे ही लिखना है आपने, अगर अलग करके लिखेंगे आप तो। ठीक है, क्षमया क्षुधया, ठीक है, तृतीया ऐसी लगानी पड़ेगी फिर आपको। ठीक है, वैसे चिंतया।
भूख के समान शरीर पीड़न नहीं है। क्षुधया तो नीचे क्या लिखेंगे आप? कया, क, उसके बाद या और य को आ की मात्रा, यानी कि कया समम शरीर पीड़नम न भवति, और साथ में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएँगे। अगले पृष्ठ पर सबसे आसान यहाँ पर आपसे पूछा गया है, देखिए कहता है उचित भाव। यहाँ पर कहता है आपको कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं, उनके भाव दिए गए हैं नीचे। उचित भाव को आपने टिक लगाना है, उचित इति चिन्हेन अंकितम कुर्वन्तु, टिक करना उसको। पहला दिया एक वाणी रसवती यस्य, अर्थात जिसकी वाणी रसवती होती है, मीठी होती है, मधुर होती है। तो पहला दिया है नरः सर्वदा मधुराम वाणी वदेत, मनुष्य को हमेशा मीठी वाणी बोलनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। नरः सरलाम कठोराम च वाणी वदेत, मनुष्य सरल और कठोर दोनों प्रकार की वाणी को बोले, जो कि गलत है। नरः यदा कदा मधुर वाणी वदेत, मनुष्य को कभी कभार, यदा कदा माने जब कभी या कभी कभी या कभी कभार मीठी वाणी बोलनी चाहिए। कभी कभार क्यों, हमेशा। तो इसमें पहले वाला सही है, आप पहले वाले को टिक करेंगे, बाकी में क्रॉस लगा देंगे। ख है परोपकाराय सताम विभूतयः, जिसका अर्थ हमने पढ़ा है, क्या होता है अर्थ? परोपकार के लिए ही सज्जनों की संपत्तियाँ होती हैं। पहला लिखा है सज्जना नाम संपत्ति आत्मरक्षायै भवति, अर्थात सज्जनों का जो धन संपत्ति होती है ना, उन्होंने अपनी आत्मरक्षा के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए रखी होती है, वो कभी अपने आप को बचाने के लिए जरूरत पड़ जाए उसके लिए, ऐसा तो हमने पढ़ा ही नहीं, तो ये गलत है। सज्जना नाम संपत्ति ही स्वकल्याणाय भवति, एक ही बात है कि सज्जनों की संपत्ति अपने कल्याण के लिए होती है, नहीं नहीं ऐसा भी हमने नहीं पढ़ा। तीसरा सज्जना नाम संपत्ति ही, सज्जनों की संपत्ति अन्येषां परोपकाराय भवति, दूसरों के परोपकार के लिए अर्थात कल्याण के लिए होती है, दूसरों के सुख के लिए होती है, अपने साथ साथ दूसरों की भी भलाई के लिए होती हैं, जो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर नंबर तीन वाले को हम टिक करेंगे। अब कुछ इसमें वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस हैं, देखते हैं इनको। मूल्यात्मक प्रश्न, भवन्तः अपठन यत्, आपने पढ़ा कि जनाः लोग मधुराम वाणीं वदेयुः, मधुर वाणी बोले, दानिनः भवेयुः, यानी कि यथाशक्ति दान भी करने वाले होवे, विद्यायुक्ताः क्षमाशीलाः च भवेयुः, विद्यायुक्त क्षमाशील होवे, ठीक है, ऐसा इति का अर्थ होता है ऐसा। अधुना भवन्तु वदन्तु, अब बोलें, भवन्तः आप कान कान गुणान धारयिष्यन्ति, आप किन किन गुणों को धारण करेंगे, जिन जिन गुणों को धारण करेंगे, यहाँ खाली स्थान नीचे बचा हुआ गतिविधि के नीचे वहाँ नोट करेंगे उसको कि हम इन इन गुणों को धारण करना चाहते हैं, और मैं देखूँगा कौन कौन से गुण आपने लिखे हुए हैं। गतिविधि, विद्यायाः उपरि, विद्या के ऊपर पंच श्लोकानाम पाँच श्लोकों का संग्रहम कृत्वा, संग्रह करके, यानी कि विद्या के ऊपर जो पाँच श्लोक हों, ऐसे पाँच श्लोक आपने ढूँढने हैं, कृत्वा करके कक्षायाम स्वरेण श्रावयन्तु, कक्षा में स्वर सुनाएँ, उत्तर पुस्तिकायाम च लिखंतु और अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखें। यानी कि आपकी जो क्लास वर्क नोटबुक है, उसमें क्या करना है आपने, जब आप इस पाठ की हिंदी लिख लेंगे, उसके बाद कॉलम बनाने चाहिए गतिविधि का और उसमें पाँच श्लोक लिखने हैं। और वो श्लोक कैसे हों, आपकी पुस्तक में ना हो, परंतु विद्या के ऊपर हों, ठीक है, विद्या पर दिए गए श्लोक हों, वो आपने लिखने हैं। तभी कहा गया है पे पाँच श्लोकों का संग्रह करें जो विद्या के ऊपर हों। विद्या के ऊपर बहुत सारे श्लोक हैं, उनमें से कोई पाँच आपने लिखने हैं। जैसे पिछले वर्ष आपने पिछली कक्षा में भी पढ़ा हुआ है, विद्या ददाति विनयम विनयात याति पात्रताम पात्रत्वात् धनम आपनोति धनात् धर्मः तथा सुखम, ये भी विद्या के ऊपर लिखा हुआ है श्लोक है, विद्या से ही संबंधित यह श्लोक है। एक और दूसरा, अपूर्वो अपूर्व कोऽपि कोशोऽयं विद्यते तव भारती व्ययतो वृद्धिमायाति क्षयमायाति संचयात्। अर्थात अपूर्व कोपि अयम कोश, यह कोई अपूर्व माने ऐसा हमने कभी नहीं देखा, ऐसा कोश है विद्या जो कि बांटने से खाली नहीं होता है। बाकी सारे खजाने जो हैं बांटते रहेंगे बांटते रहेंगे खाली हो जाएँगे, लेकिन विद्या का खजाना एक ऐसा खजाना है जितना बांटेंगे उतनी आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी और उतने आप प्रखर बनते जाएँगे और ये कोश, ये ज्ञान, ये विद्या उतनी ही लोगों में बढ़ती चली जाएगी, अर्थात ख़त्म नहीं होगी। तो ये भी विद्या के ऊपर लिखा हुआ एक श्लोक है, ठीक है। इस प्रकार से अन्य श्लोकों को भी आप ढूंढें। जैसे कि वाणी पर भी एक श्लोक दिया गया है, मैंने विद्या से संबंधित आपको बताए, अब पाठ में आपने पढ़े हैं उसमें वाणी से संबंधित भी है, जैसे उसको गाते भी हैं हम, अगर कक्षा में आप आएँगे तो गा के सुनाएँगे उसको। केयूराणि न भूषयन्ति पुरुषं हारा न चन्द्रोज्ज्वला न स्नानं न विलेपनं न कुसुमं नालङ्कृता मूर्धजा। वाण्येका समलङ्करोति पुरुषं या संस्कृता धार्यते। क्षीयन्तेऽखिलभूषणानि सततं वाग्भूषणं भूषणं वाग्भूषणं भूषणं। इस प्रकार से ये वाणी पर श्लोक लिखा हुआ है कि सारे आभूषण गहने सब खराब बर्बाद हो जाते हैं, क्षीयन्ते अर्थात गलते सड़ते चले जाते हैं, लेकिन वाणी का गहना ऐसा है ना जो व्यक्ति को चमका देता है और कभी भी क्षीण नहीं होता है। तो इस प्रकार विद्या पर भी आप श्लोक ढूंढेंगे।
और जिस भी धुन में हो आप उसे गाएँगे। गतिविधि, विद्यायाः उपरि पंच श्लोक नाम, ये जो मैंने अभी पढ़ा आपके सामने, कस्यापि देशभक्तस्य चित्रम निर्माय, किसी भी देशभक्त का चित्र बना करके तस्मिन् पंच वाक्यानि रचित्वा, उस पर पाँच वाक्य बना करके कक्षायां श्रावयन्तु, उत्तर पुस्तिकायां च लिखन्तु, कक्षा में सुनाएँ और उत्तर पुस्तिका पर भी लिखें। वाक्य बनाना आपको आते हैं, एस ए वन में भी आपको पहले वाक्य मैंने आपको लट लकार में पढ़ना सिखाए हैं, लिखना भी सिखाए हैं और वाक्य बनाना भी सिखाया है। तो कोशिश करेंगे कि किसी भी देशभक्त का चित्र आप लें और उस पर पाँच वाक्य लिखें, चाहे उसका नाम, उसका जन्म स्थान और उसकी शिक्षा से संबंधित, ताकि आपको ज़्यादा लंबे वाक्य बनाने की आवश्यकता ना पड़े। उम्मीद है जितना आपको बताया है उसे आप बेहतर तरीके से समझेंगे और यथावत करेंगे। इति ओम शम।